आज मैं आप लोगों के लिए dalfararecipe लेकर आई हूँ, जो कि खाने में काफ़ी टेस्टी होती है और बनाने में उतना ही आसान। तो चलिए फटाफट हम रेसिपी की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे मैंने एक पाव चना दाल ले लिया है, जिसे मैंने चार घंटा पानी में भिगो के फुला लिया है, एकदम बढ़िया फूल गया है। तो चलिए मसाले की तरफ चलते हैं। यहाँ पे मैंने तीन Ghat lahsun की दस से पंद्रह Lal mirch, यहाँ पे bujha hua jeera ले लिया है और यहीं पे हम एक chutki Singh का भी इस्तेमाल करेंगे। इन सभी lngredients को हम पीस लेंगे। दाल को हमने पीस लिया है दरदरा, यहीं पे हमने मसाले को भी दरदरा पीसा है, पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे। और इन सभी को हम अभी मिला के रख लेंगे। देखिए मसाले को हम दाल में मिला दाल में मिला लेंगे। यहीं पे मैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ और यहीं पे swad anusar namak और कुछ dhaniya ki Patti डाल रही हूँ। इन, इन सभी को एक चम्मच से बढ़िया तरीके से मिला लेंगे हम। तो कभी-कभी क्या होता है ना कि हम कोई काम करते हैं घाई घाई में, तो नमक हमारा कहीं तेज़ और कहीं हल्का हो जाता है, तो इसे हम बढ़िया तरीके से मिला लेंगे। यहाँ पे मैंने चावल का आटा ले लिया है, इसमें हम आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे। याद रखिए आप स्टफिंग में भी नमक डालें तो आप उसी अकॉर्डिंग नमक डालिएगा। इसे हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। ज़्यादा ज़्यादा पानी ना डालिए, थोड़ा-थोड़ा ही डालिए, तो अपना आटा जो है एकदम स्मूथ और बढ़िया तरीके से सनाएगा। तो हम ऐसे ही थोड़े-थोड़े पानी डाल के ही आटे को लगा लेंगे। देखिए हमने आटे को देखिए हमने आटे को लगा लिया है, ना ज़्यादा सख्त ना ज़्यादा नरम। यहीं पे मैंने चावल का आटा ले लिया है और लोई ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटा रखिए, मीडियम साइज़ से ही रखिए। और हाथों की सहायता से देखिए आप बर्तन लगाते हुए इसे एक पूड़ी का शेप दे दिए। जितनी बड़ी पूड़ी रहती है उतना ही छोटा-छोटा हम इसे बनाना है और ना बेलना है इसे, ना चौका कच्ची किसी की ज़रूरत नहीं है। बस इसे आप हाथों की सहायता से इसे गोल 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 बना लीजिए और इसमें हम अपनी स्टफिंग को भरेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग भर सकते हैं, ज़्यादा या कम आपको खाने के ऊपर डिपेंड करता है। और दोनों हाथों की मदद से हम इसके मुंह को पैक कर देंगे। देखिए जैसे मैं पैक कर रही हूँ ऐसे ही आप इसे बंद कर दीजिए। ऐसे ही हम सभी को बनाएंगे। मैं आपको एक और बना के दिखाती हूँ। देखिए अगर आपको वो नहीं जमता है तो मैं एक आपको दूसरी भी डिज़ाइन देती हूँ। और शेप तो आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी देख सकते हैं। देखिए एक ये भी डिज़ाइन है, ये भी काफ़ी सुंदर लगता है बनाने में, आप ऐसे भी बना सकते हैं, देखने में काफ़ी सुंदर है। हमने सभी को बना लिया है। इसी तरीके से टोप चढ़ाते हैं। टोप हमने रख दिया है पानी गर्म होने के लिए। ऐसी वाली चलनी रख देंगे एक उबालने तक। एक उबाल पानी में आ जाएगा तब हम अपने फारे को सेट करेंगे। एक उबाल आ गया है। अब हम सभी फारों को अच्छी तरीके से लगा देंगे, सेट कर देंगे ताकि आपस में चिपके ना।
देखिए, जैसे मैं लगा रही हूँ वैसे ही आप सभी को लगा के बढ़िया तरीके से ढक के पकने के लिए रख दीजिए। मैंने सभी फारों को रख दिया है ढक के पकने के लिए। देखिए, लगभग पंद्रह मिनट हो गए हैं हमें इसे पकाते हुए। फारा हमारा बिल्कुल बन के रेडी है। आप अगर चेक करना चाहते हैं कैसे पका है तो एक कांडी के सहायता से आप इसे देख सकते हैं। देखिए, आप अगर इसको ऐसे कांडी को फारे में दबा के देखिए, अगर आपका कांडी में चिपचिपापन सा लग रहा है तो नहीं पका है, अगर वो एकदम सॉफ्ट ही निकलेगा तो वो पक गया। तो देखिए, हमारा फारा बनके एकदम रेडी है। आप एक बार मेरे तरीके से अपने घर में बना के देखिए, हंड्रेड परसेंट आपको बहुत ही पसंद आएगा। आप इसे चटनी के साथ खा सकते हैं, टमाटर की चटनी के साथ, पुदीने की चटनी के साथ, हर एक चीज़ के साथ ये बहुत ही बढ़िया लगता है।
अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।